नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? प्रार्थना करता हूं आप सब व्यस्त रहें, स्वस्थ रहें और मस्त रहें। आइए दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा Locker, तिजोरी या safe आपके घर में किस दिशा में, किस जोन में रखनी चाहिए। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो के अंत में आप ज़रूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ इस वीडियो को शेयर कर लीजिए ताकि उनको भी ये Vastu टिप मिलती रहे। और अगर आप मुझसे कुछ कहना चाहते हैं, कुछ और Vastu टिप जानना चाहते हैं या कुछ फीडबैक देना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। आइए दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि safe, Locker या तिजोरी आपने आपके घर के किस जोन में, किस दिशा में रखनी चाहिए। बहुत लोग मुझे बोलते हैं कि तिजोरी रखने की ज़रूरत ही क्या है, हमारे पास तो इतने पैसे नहीं होते कि हम safe या तिजोरी में रखें, हमारी सैलरी इतनी कम रहती है कि हम तिजोरी में क्या रखें। दोस्तों, बहुत बार हम लोग जब पैसे रखते हैं तो उसका कोई फिक्स लोकेशन नहीं होता। हम हमारी पर्स, हमारी वॉलेट यहाँ वहाँ कहीं भी, भी रख देते हैं। बहुत बार घर की लेडीज़ अगर पैसा बचाना चाहते हैं तो वो अलमारी के कपड़ों के बीच में पैसा रखते हैं। कोई बच्चे हैं जो सेविंग करते हैं, वो अपने स्कूल बैग में या अपने स्टडी टेबल के पास पैसे रख देते हैं। तो दोस्तों, पैसे रखने का कोई लोकेशन नहीं होता। और आजकल हम सब ज़्यादातर प्लास्टिक मनी यूज़ करते हैं, प्लास्टिक कार्ड्स यूज़ कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, यहाँ तक कि घर में भी जब हमें कोई ग्रोसरी मंगानी है या फूड ऑर्डर करना पड़ता है तो हम लोग ऑनलाइन करते हैं। तो हमें safe और तिजोरी की ज़रूरत नहीं पड़ती। दोस्तों, ऐसा नहीं है। जैसे हम जब रहते हैं, जिस घर में रहते हैं, तो हमने हमारे बैठने के लिए, हमारे आराम करने के लिए एक लिविंग रूम बनाया है जहाँ पे हम जाके बैठते हैं। और ज़्यादातर अगर आप देखेंगे तो आप रोज़ एक ही जगह पे जाके बैठते हैं। उसी तरह हमारा किचन है जहाँ हमने ग्रोसरी एक फिक्स जगह पे रखी है।
हम हमारा स्टोव एक फिक्स जगह पे जहाँ पे हम हमारा कुकिंग करते हैं। बेडरूम में भी हमारी सोने की जगह फिक्स है, हम जहाँ सोते हैं रोज़ वहीं पे सोते हैं। अगर जगह चेंज हो जाती है तो हमें नींद नहीं आती है। दोस्तों, दिस इज कॉल्ड stability. लेकिन हम लोग हमारे पैसे को stability ही नहीं देना चाहते हैं, हम यहाँ वहाँ रखते हैं और इसीलिए कभी-कभी हमें फाइनेंशियल ग्रोथ और फाइनेंशियल stability नहीं मिलती। इसलिए मेरा अब सबसे एडवाइस है, भले कम पैसे क्यों ना हो, आप एक तिजोरी लीजिए, एक safe लीजिए और अपने पैसे रेस्ट करना शुरू कीजिए। जब पैसे वहाँ रेस्ट होंगे, जब पैसे वहाँ पे ज़्यादा देर तक रहेंगे तो आपके पैसों को ग्रोथ मिलेगी, आपके पैसों को stability मिलेगी and you will be financial stable. और जब safe की बात करें तो बहुत लोग का मानना ये है कि safe का दरवाज़ा नॉर्थ की तरफ खुलना चाहिए। दोस्तों, ये एक अच्छा ऑप्शन है, but every time this is not possible, क्योंकि अगर हमने तिजोरी को या safe को साउथ में रखा तो वो नॉर्थ की तरफ ओपन हो सकता है, लेकिन अगर जोन चेंज हो गया तो ये पॉसिबिलिटी नहीं है। और ऐसा कुछ भी नहीं है। आपके तिजोरी का दरवाज़ा किस तरफ खुलता है वो मायने नहीं रखता है। व्हाट इज़ इम्पॉर्टेंट इज किस जोन में आपने safe रखा है, किस जोन में आपने तिजोरी रखी है। दोस्तों, बहुत बार लोग जब तिजोरी में कुछ पैसे रखते हैं या ज्वेलरी रखते हैं तो अंदर लाल कपड़ा बिछाते हैं। कभी-कभी ये हमारे लिए फाइनेंशियल प्रॉब्लम दे सकता है, because red cloth is not good everywhere. अगर जोन सही है तो रेड क्लॉथ ठीक है, वरना red cloth can create a problem. बहुत लोग तिजोरी में या safe में मिरर लगाते हैं और ये सोच के लगाते हैं कि हम जो पैसे रखते हैं वो डबल हो जाएंगे। दोस्तों, mirror is not advisable in all the zones. अगर साउथ जोन है तो ठीक है, वरना दूसरे जोन में ये आपका पैसा डबल करने के बजाय माइनस कर सकता है। आपको बिजनेस में, आपको जॉब में, आपको फाइनेंशियल लॉस दे सकता है। आइए अब मैं बताऊंगा आपको safe या तिजोरी किस जोन में रखनी चाहिए। अगर आपको safe या तिजोरी रखनी है तो सबसे पहले आपके घर के वेस्ट की दीवार पे या वेस्ट के जोन में रखिएगा। दोस्तों, west is a zone of manifestation. यहाँ पे जब आप पैसे रखोगे तो यहाँ पे ये मल्टीप्लाई होगा। दूसरा जोन जो है वो है नॉर्थ जोन। अगर नॉर्थ की दीवार पे आपने safe या तिजोरी रखी तो ये जोन अपॉर्चुनिटी देता है, ये जोन ग्रोथ देता है, ये जोन कुबेर का भी जोन है। तो दोस्तों, यहाँ पे जब भी आप कुछ रखोगे तो मल्टीप्लाई होगा, ग्रोथ होगा।
दोस्तों, तीसरा जोन जो है वो है साउथ जोन। अगर साउथ जोन में आप तिजोरी रखते हैं तो आपको नेम और फेम मिलेगा, आपका पैसा यहाँ पे भी ग्रो हो जाएगा। और एक जोन है जहाँ पे आप अपनी तिजोरी रख सकते हैं, वो है साउथ वेस्ट जोन। ये जोन है stability का जोन, यहाँ पे आपको फाइनेंशियल stability मिलेगी। दोस्तों, बहुत लोग साउथ ईस्ट जोन को मनी का जोन कहते हैं और यहाँ पे तिजोरी रखते हैं, but it is not advisable, क्योंकि यहाँ पे आपके पैसे को ये जोन जला भी सकता है। तो my advice is not to keep your safe और तिजोरी in south east zone, but always opt for west, north और साउथ जोन। Thank you.